हेलो फ्रेंड्स, आज का इस मेरे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम जानेंगे कि Excel में count, counta, count blank, count text, count if error और काउंट ifs के बारे में। ये बहुत ही important video है क्योंकि इसमें काउंट के कई सारे फंक्शन एक साथ इसमें कंबाइन मैंने किए हुए हैं और इसको देखते हैं कि हर एक फार्मूला कैसे important है, कैसे वर्क करता है और कैसे बहुत यूजफुल है Excel यूजर के लिए। मेरे पास कुछ ये डाटा है, सेल मार्च 2020 का डाटा है जिसमें कि नेम ऑफ एम्प्लॉय है, ये राहुल है, विनोद है, रघुवीर है, महेश है और उनके पोस्ट दिए हुए हैं, सारे सेल्स एग्जीक्यूटिव हैं और यहाँ पे उनके प्रोडक्ट दिए हुए हैं जो उन्होंने सेल किए हुए हैं, जैसे monitor, CPU, air conditioner, Maruti, tractor, बाकी इत्यादि। और इसमें उनके सेल हैं जो कि उन्होंने सेल किए हुए हैं। इसमें कुछ डाटा में आप देखेंगे यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू है, कुछ में टेक्स्ट वैल्यू है यहाँ पे और कुछ में ब्लैंक है। तो आइए फ्रेंड्स, आज हम जानते हैं कि कैसे इसमें वर्क करते हैं हम इस फंक्शंस में। काउंट जो फंक्शन होता है ये केवल जो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है उसे ही काउंट कहते हैं, उसे ही काउंट करता है इसमें। तो पहला जो काउंट का फंक्शन है, count total quantity of sale. इसमें हमें काउंट करना है कि सेल की कितनी क्वांटिटी है यहाँ पे। तो इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो वे सेल्स पर्सन है जो कि अपने सेल को कन्वर्ट कर चुके हैं सेल्स में, और दूसरे वे लोग हैं जो कि अपने सेल्स को पूरी तरह से कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं, तो हमने उनको ए दिया हुआ है, मतलब अप्लीकेबल है सेल्स के लिए, लेकिन अपने सेल्स को कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं अभी तक। सबसे पहले हम देखते हैं कि ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने अपने सेल्स को कन्वर्ट कर रखा हुआ सेल्स में। तो हम लगाते हैं काउंट और पूरी वैल्यू को सेलेक्ट कर लेते हैं, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो यहाँ पे काउंट में 8 लोग ऐसे आ रहे हैं जो कि अपने सेल्स को कन्वर्ट कर चुके हैं पूरी तरीके से सेल्स में। देख लेते हैं एक बार हम इनको, 8 लोग कौन कौन से लोग हैं। ये राहुल है 45 जिन्होंने सेल कन्वर्ट किया है, विनोद सेकंड नंबर पे है, ये थर्ड, फोर्थ, 5, 6, 7 और ये 8। तो इस तरीके से 8 लोग हैं जो कि अपने सेल्स को पूरी तरीके से कन्वर्ट कर चुके हैं सेल्स में।
सेकेंड जो हमारा फंक्शन है वो है काउंटा। काउंटा क्या करता है, काउंटा में यदि न्यूमेरिकल वैल्यू है और यदि कोई टेक्स्ट भी है तो वो भी काउंट कर लेता है। तो इस वाले फंक्शन में हम देखेंगे ऐसे कितने लोग हैं जो कि सेल्स को कन्वर्ट कर चुके हैं और अपना सेल्स, और दूसरे लोग वैसे लोग हैं कितने लोग जो कि अपने सेल्स को कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं। तो टोटल क्वांटिटी ऑफ सेल मांग रहा है इसमें, जो कि एप्लीकेबल है और जिन्होंने एक्चुअल सेल कर रखा हुआ है। हम लगाते हैं काउंटा और ये हमने पूरा यहाँ से इसका जो रेंज है वो सेलेक्ट कर लिया, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो हम देख रहे हैं फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे 12 ऐसे लोग हैं जो कि सेल्स कर चुके हैं, जो कि एप्लीकेबल है और सेल कन्वर्ट कर चुके हैं। जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 और 12। इस 12 में जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वे ऐसे पर्सन है जिन्होंने सेल कन्वर्ट कर लिया है। ए जो है अभी एप्लीकेबल है सेल्स के लिए, और जो वैल्यू एरर दिखा रहा है इसमें ये है कि जो कि हमारे फंक्शन के कारण ये यहाँ पे एरर आ रहा है, लेकिन इन्होंने भी सेल को कन्वर्ट कर लिया है। इसीलिए काउंटा में सारा टेक्स्ट काउंट कर लिया है, टेक्स्ट प्लस न्यूमेरिकल वैल्यू को। थर्ड हमारा जो फंक्शन है वो है काउंट ब्लैंक। काउंट ब्लैंक वो क्या काम करता है? काउंट ब्लैंक जो है जितने ब्लैंक हमारे हैं वो सिर्फ काउंट करता है। इस केस में है count the number of sale person who did not sell any product. जिस सेल्स पर्सन ने कोई प्रोडक्ट नहीं सेल किया है उसके लिए हमने यहाँ पे ब्लैंक दे दिया है कि इन्होंने कोई सेल्स नहीं किया है। तो हमें ये जानना है इसमें कि ऐसे कितने लोग हैं जो कि सेल्स नहीं किए हैं। तो हम लगाते हैं काउंट ब्लैंक और रेंज सेलेक्ट, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो यहाँ हमने देखा कि यहाँ पे ऐसे 5 लोग हैं जिन्होंने कोई सेल्स नहीं किया है, उनके सामने हमने ब्लैंक कर दिया है, जैसे 1, 2, 3, 4 और ये 5। तो आपके सामने ये 5 फिगर आ गया यहाँ पे जो कि ब्लैंक है, जिन्होंने सेल कुछ नहीं किया अभी तक।
फिर नेक्स्ट फंक्शन है काउंट टेक्स्ट। तो काउंट टेक्स्ट क्या करता है, काउंट टेक्स्ट में जो भी टेक्स्ट वैल्यू होती है उसे ही काउंट करता है। तो काउंट टेक्स्ट हम निकालते कैसे हैं? काउंट टेक्स्ट निकालने के लिए हमें क्या करना है कि जो टोटल काउंटा फंक्शन था उस काउंटा फंक्शन में से हमें जो काउंट फंक्शन था यदि हम माइनस कर देंगे तो हमारी टेक्स्ट फंक्शन है, टेक्स्ट जो हमारा है वो निकल आता है। तो हम क्या करते हैं, काउंट टेक्स्ट में टोटल काउंटा फंक्शन में से माइनस कर देंगे काउंट टोटल मतलब वैल्यू में से यदि हम न्यूमेरिकल वैल्यू माइनस कर दें तो हमारा टेक्स्ट वैल्यू है वो आ जाती है। जैसे 4 जब हमने माइनस किया तो हमने पाया कि 4 नंबर ऐसे हैं जो कि काउंट टेक्स्ट में है। Count total applicable cell person only, ये एक जो हो गया आपका टेक्स्ट है एक एक यहाँ पे 2 हो गया जो भी ये भी टेक्स्ट है, और जो वैल्यू आपके एरर थी ये भी ये टेक्स्ट मानी जाएगी, तो ये भी काउंट हो गई है टेक्स्ट में। तो 4 ऐसे वैल्यू हैं जो कि टेक्स्ट के फॉर्मेट में है यहाँ पे, और बाकी सारी आपकी न्यूमेरिकल वैल्यू और आपकी ब्लैंक सेल है। अब फ्रेंड्स एक फंक्शन इसमें आता है काउंट if error हो। कई बार ऐसा होता है कि हमें वो भी काउंट करने पड़ते हैं, यदि कोई एरर है तो उसे कैसे हम फाइंड आउट करेंगे। तो हम लगाते हैं काउंट if is error, यदि काउंट कर लो यदि कोई एरर है तो एरर वैल्यू और हम लगाएंगे कॉमा, फिर लगाएंगे 1, फिर कॉमा और डबल कोट। और इस केस में काउंट if error में हम लोग काउंट if error में शिफ्ट और कंट्रोल के साथ एंटर दबाते हैं। तो हमने पाया यहाँ पे कि हमारा काउंट if error में 2 वैल्यू आ रही है, मतलब 2 लोग ऐसे हैं जिनकी वैल्यू एरर में आती है। जैसे कि एक आप यहाँ पे देख रहे हैं नारायण के केस में एयर कंडीशन में वैल्यू है और रघुवीर के मॉनिटर जो है उन्होंने सेलेक्ट किया हुआ है उनका भी वैल्यू यहाँ पे एरर आ रहा है, कुछ वैल्यू नहीं है।
तो count if error क्या करता है, यदि हमारे वैल्यू में कोई एरर है तो वो कितने एरर है वो काउंट कर लेता है। हमने पाया कि यहाँ पे दो वैल्यू ऐसे एरर है जो कि एरर के फॉर्मेट में है, तो हमें इन वैल्यू को बाद में हम ठीक कर लेंगे। फ्रेंड्स, एक हमारा फंक्शन आता है काउंट ifs में। तो काउंट ifs क्या करता है, कंडीशन रखता है इसमें कि कंडीशन हमारा ये है कि काउंट करो राहुल जिन्होंने मॉनिटर सेल किया हुआ है। ये डाटा तो बहुत ही छोटा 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 डाटा है। जब आपके पास बड़ा डाटा आएगा तो आपको इस count if function के बारे में कि count if function को आप लगाएंगे तो आपका काम बहुत ही आसानी से हो जाता है। जैसे मैंने ये लगाया count ifs, range पहला बोल रहा है कि राहुल हो, तो क्राइटेरिया हमारा इस नेम में से क्राइटेरिया 1 क्या होगा, राहुल होगा। और फिर सेकंड क्राइटेरिया में से जो कि जिन्होंने मॉनिटर सेल किया हो, तो मॉनिटर के लिए जो हमारा क्राइटेरिया होगा वो प्रोडक्ट हो जाएगा, और इसमें जो हमारा क्राइटेरिया हो जाएगा वो हो जाएगा मॉनिटर का, और ब्रैकेट क्लोज, और हम लगाएंगे कंट्रोल शिफ्ट एंटर। और हमने देखा कि हमारी वैल्यू है जो कि थ्री फिगर ऐसे हैं जो कि राहुल है और जिन्होंने मॉनिटर सेल किया हुआ है। हम इसको हाईलाइट कर लेते हैं। पहला राहुल ये जो कि ये मॉनिटर यहाँ पे सेल किया है, दूसरा राहुल जो है यहाँ पे ये जो कि उन्होंने मॉनिटर सेल किया हुआ है, और तीसरा राहुल ये आपका यहाँ पे मॉनिटर सेल किया हुआ है। तो इस तरह से हमने देखा फ्रेंड्स यहाँ पे कि काउंट ifs में कैसे ये वैल्यू निकल के आती है। ये बहुत ही important फंक्शन है काउंट ifs का, क्योंकि आप इस फंक्शन के थ्रू और भी सारे फंक्शन लगा सकते हैं जो कि डाटा आपका बहुत ही शॉर्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो इसे